हेलो फ्रेंड्स, आपके जो भी डाउट्स है वो कमेंट्स में लिखिए, आपके सारे डाउट्स सेवन आवर्स के अंदर सॉल्व कर दिए जाएंगे। अगर आप इस वीडियो की नोट्स चाहते हो तो telegram की link नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी।
उसके बाद अगला टॉपिक है properties of division of integers, right. तो properties of divisions of integers में division के प्रॉपर्टीज़ क्या है ये हम लोग यहाँ पर समझने वाले हैं, राइट। तो इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम दो अलग-अलग एग्जाम्पल्स लेंगे। तो यहाँ पर minus eight upon minus four is equal to two, तो यहाँ पर रिजल्ट इंटीजर मिला, right. But minus four upon minus eight is equal to minus four upon minus eight, इसका आंसर अगर हम लोग फाइंड करने जाएं तो यहाँ पर हमें मिलेगा one upon two, which is not integer. यहाँ पर रिजल्ट इंटीजर नहीं मिल रहा है, राइट। यहाँ पर अगर बात करें minus eight upon three, right, is equal to minus eight upon three, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं it is not integer, right. यहाँ पर ये इंटीजर आंसर नहीं मिल रहा है। और उसके बाद three upon minus eight is equal to three upon minus eight, यहाँ पर भी हम लोग लिख सकते हैं it is not integer, right. तो दोनों ही एग्जाम्पल्स हमारे इंटीजर वाले नहीं है, क्योंकि हमें कोई इंटीजर वैल्यू नहीं मिल रही, हमें कोई फ्रैक्शन वैल्यू मिल रही है, तो इसीलिए ये दोनों इंटीजर नहीं हो सकते। पांच एग्जाम्पल देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ division के लिए, राइट। तो वहाँ पर हमें Integers मिलते हैं कि नहीं, राइट। तो वहाँ पर पहला हम मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ फोर अपॉन फाइव, राइट। तो फोर अपॉन फाइव यहाँ पर इसके कोई भी पार्ट्स नहीं हो सकते, हमें आंसर फ्रैक्शन में मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं it is not integer, right. तो this ratio is not integer, right. तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ integers are not closed under division, क्योंकि division में हर बार मुझे इंटीजर नहीं मिल रहा है, division में हमें फ्रैक्शन भी मिल सकते हैं, राइट। तो ये हमारा पहला एग्जाम्पल हुआ। अब दूसरे एग्जाम्पल की ओर चलते हैं, जैसे कि एट अपॉन टू, राइट। तो यहाँ पर हमें आंसर मिलेगा फोर, तो यहाँ पर ये जो आंसर है वो इंटीजर मिला, राइट। ओके, अब तीसरा एग्जांपल लेते हैं। तीसरे एग्जांपल में मैं यहाँ पर ले रहा हूँ फाइव अपॉन, यहाँ पर फाइव अपॉन थर्टीन लेंगे, राइट। तो फाइव अपॉन थर्टीन अगर रेशियो ले रहे हैं तो यहाँ पर नॉट इंटीजर मिलेगा, क्योंकि हमारा जो आंसर है वो फ्रैक्शन में मिला है, कोई भी एक पर्टिकुलर इंटीजर में नहीं मिल रहा है, इसीलिए यहाँ पर नॉट इंटीजर आएगा। फोर्थ में यहाँ पर सिक्सटीन अपॉन फोर लिखे तो यहाँ पर इज इक्वल टू आंसर हमें मिलेगा फोर, वापस ये हमें इंटीजर मिला, राइट। ओके, अब एक और लास्ट एग्जांपल लेंगे, फिफ्थ एग्जांपल। फिफ्थ एग्जांपल में मैं ले रहा हूँ seventeen upon five, right. Seventeen upon five ratio लेंगे तो यहाँ पर आंसर मिलेगा नॉट इंटीजर। तो यहाँ पर कई कई बार इंटीजर मिल रहा है, कई कई बार नॉट इंटीजर मिल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि integers are not closed under division. अगर वो क्लोज्ड होते तो हमें हर बार इंटीजर मिलते, बट यहाँ पर हमें हर बार इंटीजर नहीं मिल रहा है। उसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो मैं यहाँ पर एक एग्जांपल से ये समझाऊंगा। Minus eight right upon minus four, right, क्या ये is equal to minus four upon minus eight होगा, right. Minus eight upon minus four, तो minus eight upon minus four उसका आंसर होगा टू, और minus four upon minus eight का आंसर वन बाई टू होगा। तो ये दोनों ही एक दूसरे के इक्वल टू नहीं है, so which are not equal to. तो ये एक लॉ को रिप्रेजेंट कर रहा है और वो है कम्यूटेटिविटी। तो कम्यूटेटिविटी में यहाँ पर आंसर हमारा नहीं मिल रहा है, मतलब कि यहाँ पर डिवीज़न कम्यूटेटिविटी फॉलो नहीं करती है, राइट। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि हमारे पास है एक वैल्यू है वो है minus nine then upon minus sorry only plus three है, ओके। अब इसका आंसर क्या मिलेगा, तो is equal to minus nine upon three, right. Minus nine upon three उसका आंसर हमें मिलेगा माइनस थ्री, ओके। अब सिमिलरली मान लीजिए कि हमारे पास थ्री अपॉन माइनस नाइन है, राइट। तो थ्री अपॉन माइनस नाइन करेंगे तो इसका division three upon minus nine, तो थ्री थ्री ज़ा क्या होगा थ्री, राइट। तो यहाँ पर आंसर हमें मिलेगा minus one upon three, right. तो माइनस वन अपॉन थ्री हमारा आंसर मिला। अब ये हमारा एल एच एस है, राइट, और यहाँ पर ये हमारा आर एच एस है।
नाउ अगर इसका हम लोग आंसर देखने जाए तो L H S is not equal to R H S. अगर दोनों ही सेम नहीं है मतलब कि ये जो कम्यूटेटिविटी है ये फॉलो नहीं हो रही है, right. So not commutativity followed, right, commutativity यहाँ पर फॉलोड नहीं हो रही है। ओके, एक और सेम एग्जांपल से बात करेंगे, जैसे कि हमारे पास है माइनस थर्टी, राइट, अपॉन यहाँ पर है minus six, okay, minus thirty upon minus six is equal to minus thirty upon यहाँ पर नीचे माइनस सिक्स आएगा, तो इसका आंसर यहाँ पर हमें मिलेगा प्लस और वो भी फाइव होगा, राइट। और सिमिलरली अगर नीचे यहाँ पर माइनस सिक्स है अपॉन यहाँ पर है माइनस थर्टी, राइट, तो minus six upon minus thirty is equal to यहाँ पर माइनस सिक्स पहले लिख लूँगा, यहाँ पर नीचे माइनस थर्टी, राइट। तो यहाँ पर जो आंसर हमें मिलने वाला है वो होगा वन अपॉन फाइव, वो पॉजिटिव आंसर होगा वन अपॉन फाइव। अब अगर हम इसकी बात करें तो ये हमारा एल एच एस होगा और ये हमारा आर एच एस होगा, राइट। तो एल एच एस और आर एच एस दोनों ही सेम नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि L H S is not equal to R H S, right, दोनों ही सेम नहीं है, इसीलिए यहाँ पर नॉट फॉलोइंग कम्यूटेटिविटी, कि division जो है वो Commutative नहीं है, राइट, इससे हमें पता चल जाएगा, राइट। तो ये एक प्रॉपर्टी हुई division की जो फॉलो नहीं हो रही है, राइट। ओके, अब है five example of division of commutative for integers. अब हम लोग यहाँ पर भी पांच एग्जाम्पल्स लेके वेरीफाई करने वाले हैं, राइट। तो वेरिफिकेशन में पहला मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ minus five upon fifteen, right. तो इसको वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर इसका सिंप्लीफिकेशन आएगा माइनस फाइव अपॉन फिफ्टीन, तो इसका आंसर हमें मिलेगा is equal to minus one upon three, right. तो ये हमारा क्या होगा एल एच एस, राइट। और सिमिलरली फिफ्टीन अपॉन minus five, fifteen upon minus five. अब इसका यहाँ पर आंसर फाइंड करेंगे तो fifteen upon minus five, right, तो इज इक्वल टू यहाँ पर आंसर हमें मिलेगा तो वो होगा माइनस थ्री, राइट, और वो होगा हमारा आर एच एस, राइट। अब इसके सिंप्लीफिकेशन में हम लोग लिख सकते हैं कि भाई L H S is not equal to R H S, दोनों ही सेम नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो division है, right, division is not commutative for integers, right, वो कभी भी Commutative नहीं होगा, right, division is not commutative for integers. Okay, उसके बाद दूसरा एग्जांपल लेते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट एग्जांपल था और फर्स्ट एग्जांपल में तो ये ज़रा सा भी प्रूव नहीं हुआ कि division Integers के लिए Commutative है, राइट, ये प्रूफ नहीं हो सका। तो इसका मतलब ये है division is not commutative for integers. Okay, तो दूसरे एग्जांपल में हम लोग यहाँ पर ले रहे हैं easy example four upon two, right, four upon two, तो is equal to four upon simply अगर टू करें तो इज इक्वल टू हमारा आंसर हमें मिलेगा टू। अब ये हमारा एल एच एस होगा, राइट, तो this is our L H S. Okay, अब यहाँ पर टू अपॉन फोर करना है। टू अपॉन फोर करने से यहाँ पर फोर, टू अपॉन फोर पहले लिख लेंगे इजीली, हमारा जो कैलकुलेशन है वो इजी रखने के लिए टू अपॉन फोर लिखा और वन अपॉन टू इसका आंसर होगा, तो जो हमारा आर एच एस होगा, राइट। अब एल एच एस और आर एच एस की अगर गौर करें तो यहाँ पर दोनों ही मैच नहीं हो रहे, इसका मतलब ये हुआ L H S is not equal to R H S, right, easily लिख सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम लोग लिख सकते हैं कि division is not commutative for integers, right. Okay, अब थर्ड एग्जाम्पल में हम लोग यहाँ पर लेंगे sixteen upon eight, right, sixteen upon eight. तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे पहले सिक्सटीन अपॉन एट। अब सिक्सटीन अपॉन एट का आंसर यहाँ पर क्या मिलेगा, टू मिलेगा, राइट, वो हमारा एल एच एस होगा। अब सिमिलरली एट अपॉन सिक्सटीन, एट अपॉन सिक्सटीन करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे eight upon sixteen, right. Eight upon sixteen से हमारा आंसर हमें मिलेगा वन अपॉन टू, जो कि हमारा आर एच एस होगा। Again L H S is not equal to R H S, इसीलिए जो division है, division is not commutative for integers. Again ये प्रूव हुआ। फोर्थ एग्जाम्पल लेते हैं। फोर्थ एग्जाम्पल में मैं यहाँ पर दोनों ही नेगेटिव लूँगा, राइट, माइनस फोर एंड यहाँ पर minus eight, minus four minus eight, तो ऊपर माइनस फोर और यहाँ पर माइनस एट, हमारा आंसर यहाँ पर मिलेगा one upon two, right, one upon two मिला आंसर। ओके, अब यहाँ पर जो दूसरा, ये हमारा एल एच एस हो गया। अब आर एच एस के लिए यहाँ पर आएगा minus eight upon minus four. Okay, minus eight ऊपर लिखेंगे और माइनस फोर यहाँ पर लिखेंगे। Minus eight upon minus four करने से हमारा आंसर मिलेगा टू, बट यहाँ पर नीचे रेशियो में डिनोमिनेटर में वन हो जाएगा। अगर हमारा सिर्फ आंसर टू होगा तो डिनोमिनेटर में वन हो जाएगा, राइट। तो ये हमारा आर एच एस होगा। तो अब ऑब्जर्व करें एल एच एस और आर एच एस को, तो दोनों ही एक दूसरे से अलग अलग है, तो L H S is not equal to R H S, तो इसीलिए division is not commutative for integers. Okay, एक और एग्जाम्पल से समझेंगे। जैसे कि हमारे पास है एक फिफ्थ एग्जाम्पल, राइट, इसको पहले फिफ्थ लिख लेंगे, fifteen upon minus three. Okay, तो फिफ्टीन और नीचे लिखेंगे माइनस थ्री, तो यहाँ पर हमारा आंसर मिलेगा माइनस फाइव और नीचे यहाँ पर मिलेगा one, right, minus five upon one, क्योंकि माइनस फाइव ही मिल रहा है तो हम लोग डिनोमिनेटर में लिख सकते हैं कि वो वन है, राइट। ओके, अब यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं minus three upon fifteen. Okay, तो यहाँ पर माइनस थ्री अपॉन फिफ्टीन, तो माइनस वन अपॉन फाइव आएगा, राइट, टोटली डिफरेंट है। ये हमारा आर एच एस होगा, तो एल एच एस यहाँ पर और आर एच एस दोनों ही एक दूसरे के इक्वल नहीं है, L H S is not equal to R H S, तो इसीलिए division is not commutative for integers. Division कभी भी Commutative नहीं होगा Integers के लिए, राइट। तो अब अगर होल नंबर्स की तरह अगर कोई integer ज़ीरो से डिवाइड होगा तो वो मीनिंगलेस होगा, राइट। अगर zero divide by an integer होगा other than zero is equal to zero, right. तो यहाँ पर दोनों ही केस में, राइट, ए अपॉन ज़ीरो करेंगे तो वो नॉट डिफाइंड होगा, बट अगर ज़ीरो अपॉन ए करेंगे तो वो ज़ीरो मिलेगा, राइट। सिमिलरली यहाँ पर ज़ीरो के लिए अगर बात करें, for any integer a, a upon zero is not defined, वो इन्फाइनाइट हो जाएगा। किसी भी वैल्यू के किसी भी वैल्यू को हम लोग ज़ीरो से अगर डिवाइड करेंगे तो वो डिफाइन नहीं होगा, इन इनफाइनाइट हो जाएगा। और किसी भी Integer को, राइट, अगर Integer हमारा denominator में है और numerator में ज़ीरो है तो हमारा आंसर ऑलवेज ज़ीरो ही होगा। यहाँ पर Integer के तौर पर कोई भी वैल्यू हो सकती है, two three four any value it is there, तो यहाँ पर आंसर हमारा ज़ीरो ही मिलने वाला है, जहाँ पर a is non zero, right, a कोई Integer है, तो ये भी हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है। ओके, अब कुछ एग्जाम्पल्स से हम एक और नई चीज़ पढ़ेंगे। यहाँ पर माइनस एट अपॉन वन, अगर माइनस एट अपॉन वन किसी भी वैल्यू को वन से डिवाइड करेंगे तो उसका आंसर यहाँ पर क्या मिला, माइनस एट अपॉन वन से माइनस एट मिला, माइनस इलेवन अपॉन वन से माइनस इलेवन मिला, माइनस थर्टीन अपॉन वन से वही वैल्यू हमें फिर से मिली minus thirteen, minus twenty five upon one से क्या मिलेगा हमें, तो यहाँ पर हमें आंसर मिलेगा माइनस और वो होगा ट्वेंटी फाइव, राइट, वही वैल्यू मिली जिसको हमने वन से डिवाइड किया, राइट। फिर minus thirty seven upon one, तो यहाँ पर नेगेटिव थर्टी सेवन मिलेगा, राइट, वही वैल्यू मिली हमें फिर से। फिर उसके बाद minus forty eight upon one, minus forty eight upon one में वही वैल्यू मिलेगी जिससे हम लोग वन को डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ पर माइनस फोर्टी एट आएगा, राइट। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ देखने को मिल रही है कि नेगेटिव Integer भी अगर वन से डिवाइड होगा तो हमें सेम नेगेटिव Integer मिलेगा। अगर पॉजिटिव Integer है तो भी अगर वन से डिवाइड होगा तो वही सेम पॉजिटिव Integer ही हमारा आंसर होगा, राइट। तो यहाँ पर हम लोग एक सेंटेंस लिख सकते हैं, any integer divided by one gives the same integer. जैसे हमने कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर स्टडी किए। तो अगर जनरल इक्वेशन लिखे तो in general for any integer a, a upon one is equal to a ही मिलेगा हमें, राइट। तो ये एक इन जनरल कॉन्सेप्ट हुआ। उसके बाद और कुछ एग्जाम्पल देखें कि क्या होगा कि जब हम लोग किसी Integer को माइनस वन से डिवाइड करेंगे, राइट। तो पहला यहाँ पर एग्जांपल है minus eight upon minus one, तो यहाँ पर obviously minus minus become positive, तो पॉजिटिव आंसर होगा और पॉजिटिव एट मिलेगा। अगर एक पॉजिटिव Integer है उसको माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो वो नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा, माइनस इलेवन आंसर मिलेगा। यहाँ पर फिर से पॉजिटिव Integer है उसको माइनस वन से हम लोग डिवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पर आंसर हमें क्या मिलेगा, तो वो होगा माइनस थर्टीन, राइट। सिमिलरली उसके बाद minus twenty five upon minus one, दोनों ही अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव नेगेटिव बिकम्स पॉजिटिव और हमारा आंसर मिलके हो जाएगा 25। उसके बाद माइनस थर्टी सेवन माइनस वन है, right, again negative negative become positive, तो यहाँ पर प्लस थर्टी सेवन हो जाएगा। उसके बाद माइनस फोर्टी एट माइनस वन, दोनों ही नेगेटिव है, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो यहाँ पर प्लस फोर्टी एट आ जाएगा, राइट। तो इस तरीके से अगर माइनस वन है, किसी भी इंटीजर को माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो वो हमें सेम आंसर में इंटीजर नहीं देगा। वो अगर नेगेटिव होगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव होगा तो वो नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद एग्जाम्पल में यहाँ पर है ब्रैकेट में minus sixteen, right, upon four, bracket complete, right, minus sixteen upon four upon minus two, right. तो इस तरीके से ये एक फॉर्मूला है, ये एक सम है, राइट। हमें ये जानना है कि क्या ये वैल्यू और दूसरी एक वैल्यू मैं लिख रहा हूँ minus sixteen then upon bracket four upon minus two, right, bracket complete, okay. तो क्या ये दोनों ही वैल्यू, राइट, ये और ये, क्या ये दोनों ही वैल्यू सेम मिलेगी कि नहीं, ये हमें चेक करना है, क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ ही डिफरेंस है, यहाँ पर ब्रैकेट का डिफरेंस है। ब्रैकेट मैंने यहाँ पर पहले लिखा है, पहले दो वैल्यूज़ में, पहले दो टर्म्स में, और यहाँ पर ब्रैकेट मैंने लास्ट टू टर्म्स में रखा है, राइट। तो हमें ये चेक करना है कि क्या ये दोनों ही सेम है कि नहीं, राइट, ओके। अब इसका सिंप्लीफिकेशन हम हम लोग करें तो ब्रैकेट की जो वैल्यू होगी वो हमें यहाँ पर मिलेगी माइनस यहाँ पर फोर, राइट, तो माइनस फोर और डिवीज़न में क्या वैल्यू है minus two, right, minus four upon minus two यहाँ पर हमें मिल रहा है, तो minus four upon minus two positive हो जाएगा और टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर हमारा जो एल एच एस है वो हमें टू मिला, राइट, ये हमारा एल एच एस हो जाएगा, ओके। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे तो पहले माइनस सिक्सटीन तो as it is, right, and bracket की वैल्यू अगर पहले फाइंड करें तो फोर अपॉन माइनस टू, इसका आंसर हमें मिलेगा वो होगा माइनस टू, राइट। तो minus sixteen upon minus two ये हमें प्रॉपर सिंप्लीफिकेशन मिला, तो माइनस माइनस पॉजिटिव और यहाँ पर हमारा आंसर मिल रहा है प्लस एट। तो यहाँ पर दोनों ही वैल्यू, मतलब कि ये हमारा आर एच एस हुआ। अब हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि L H S is not equal to R H S. अगर एल एच एस और आर एच एस सेम नहीं है तो ये दोनों इक्वेशन भी सेम नहीं होगी, सेम वैल्यूज नहीं मिल रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि division, right, that is not associative, right, division is not associative for integers, right, division is not associative for integers. Integers के लिए डिवीज़न कभी भी एसोसिएटिव नहीं होगा, क्योंकि अगर एक बार भी वेरिफिकेशन में यहाँ पर नॉट इक्वल टू आए तो वो किसी भी वैल्यू के लिए, हर एक वैल्यू के लिए, कोई कोई वैल्यू में एसोसिएटिव मिल भी सकता है अगर वैल्यू सेम है, बट हर एक वैल्यू में वो एसोसिएटिव नहीं मिल सकता। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग पांच अलग-अलग एग्जाम्पल से समझेंगे। ओके, तो यहाँ पर पहला एग्जाम्पल देखते हैं, राइट। तो फर्स्ट एग्जाम्पल, ओके, तो फर्स्ट एग्जाम्पल में यहाँ पर है ब्रैकेट में four upon two bracket complete upon two, right, four upon two bracket upon two. Okay, अब यहाँ पर राइट हैंड साइड भी यहाँ पर मैं लिखूंगा फोर अपॉन टू, राइट, यहाँ पर ब्रैकेट आएगा और फिर ब्रैकेट में फिर से मैं यहाँ पर लिखूंगा टू ब्रैकेट कंप्लीट। ओके, अब यहाँ पर इसका सिंप्लीफिकेशन करें तो फोर अपॉन टू टू हो जाएगा एंड टू अपॉन टू मिलेगा, राइट। टू अपॉन टू अगर करेंगे तो इज इक्वल टू यहाँ पर आंसर मिलेगा वन। यहाँ पर भी four upon two upon two one, right, तो फोर अपॉन वन यहाँ पर आंसर मिलेगा फोर। अब यहाँ पर ये हमारा एल एच एस है and this is our R H S, तो इससे हमें लिख सकते हैं L H S is not equal to R H S, दोनों ही सेम नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डिवीज़न है is not associative for integers, right, division is not associative for integers, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं, राइट।
दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे, राइट। तो दूसरा एग्जाम्पल में यहाँ पर 16 आएगा, 16 अपॉन 8 एंड यहाँ पर हम लोग लिखेंगे 4, ओके, 16 देन 8 एंड देन यहाँ पर 4, राइट। तो 16 अपॉन 8, 16 अपॉन 8 से हमें आंसर मिलेगा 2, 2 बाय 4, राइट। 2 बाय 4 से हमें आंसर मिलेगा 1 अपॉन 2। तो ये हमारा एल एच एस होगा। अब सिमिलरली यहाँ पर 16 होगा as it is, 8 upon 4 मतलब कि 2, तो 16 अपॉन 2 से हमारा आंसर मिलेगा 8। यहाँ पर ये होगा आर एच एस। अब clearly it shows that L H S is not equal to R H S. अगर एल एच एस और आर एच एस सेम नहीं है तो इसका मतलब ये होगा कि division is not associative for integers. Division कभी भी Integers के लिए एसोसिएटिव नहीं होगा। उसके बाद देखते हैं तीसरा एग्जाम्पल। यहाँ पर देखेंगे माइनस फाइव, राइट, अपॉन यहाँ पर 2, बट जो माइनस फाइव है वो यहाँ पर फ्रैक्शन में मिलेगा, राइट। तो यहाँ पर मैं लूँगा minus eight, minus eight upon two और यहाँ पर हम लोग लेंगे माइनस फोर, ओके। और सिमिलरली यहाँ पर बाहर माइनस एट आएगा, यहाँ पर आएगा 2 एंड यहाँ पर आएगा माइनस फोर, ओके। अब माइनस एट अपॉन टू करेंगे अगर तो माइनस फोर मिलेगा, right. Minus four upon minus four, minus four upon minus four, one मिलेगा हमारा आंसर, राइट। और सिमिलरली यहाँ पर minus eight upon two upon minus four है तो वो माइनस टू मिलेगा, right. Minus minus cancel, minus minus positive हो जाएगा और हमारा आंसर मिलेगा 4। अब एल एच एस हमें 1 मिल रहा है बट जो आर एच एस है वो हमें मिल रहा है 4, राइट। तो Left hand side and right hand side दोनों ही सेम नहीं है, तो L H S is not equal to R H S, right. तो इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं division is not associative for integers, right. तो ये हमारा यहाँ पर थर्ड एग्जाम्पल था, राइट। थर्ड एग्जाम्पल के बाद हम लोग यहाँ पर फोर्थ एग्जाम्पल का डिस्कशन करेंगे। फोर्थ एग्जाम्पल में यहाँ पर minus sixty four, right, upon two and then upon eight, okay, minus sixty four upon यहाँ पर टू और फिर ब्रैकेट में यहाँ पर एट, ओके। अब minus sixty four upon two करेंगे तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर minus thirty two, right, minus thirty two upon eight. तो यहाँ पर हमारा आंसर मिलेगा माइनस फोर और minus sixty four upon two upon eight, तो यहाँ पर हमें वन अपॉन फोर मिलेगा, right. One upon four, four ऊपर चला जाएगा तो minus six, right, and two two fifty six यहाँ पर हमारा आंसर मिलेगा टू फिफ्टी सिक्स। तो एल एच एस अगर और आर एच एस दोनों को अगर ऑब्जर्व करें तो दोनों यहाँ पर सेम नहीं है, ये एल एच एस ये आर एच एस, तो L H S is not equal to R H S, तो इसीलिए division is not associative for integers, division integers के लिए एसोसिएटिव नहीं है। अब फिफ्थ एग्जाम्पल देखेंगे। फिफ्थ एग्जाम्पल में हमें यहाँ पर दिया गया है वो है minus fifty upon ten, right, minus fifty upon ten upon three, okay. अब यहाँ पर minus fifty upon ten upon three, right, इस तरीके से हमारा आंसर है। अब minus fifty upon ten, minus fifty upon ten करेंगे तो माइनस फाइव मिलेगा, minus five upon three, right. तो minus five upon three as it is minus five upon three ही लिखेंगे फ्रैक्शन में, राइट, ओके। सिमिलरली यहाँ पर minus fifty as it is ten upon three, right, तो टेन अपॉन थ्री में से जो थ्री है वो ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा minus one fifty upon ten, minus one fifty upon ten, तो जीरो जीरो कैंसिल, इसका आंसर हमें मिलेगा माइनस फिफ्टीन। तो अगर ऑब्जर्व करें एल एच एस तो वो है minus five upon three and R H S है माइनस फिफ्टीन, तो एल एच एस और आर एच एस दोनों ही सेम नहीं है, तो L H S is not equal to R H S, इसीलिए division is not associative for integers. अब देखेंगे example number six. In a test plus five marks are given for every correct answer and minus two marks are given for every incorrect answer. First, Radhika answered all the questions and scored 30 marks, though she got 10 correct answers, right? Second, Jay also answered यहाँ पर तो यहाँ पर जय की बात नेक्स्ट पेज में है। तो पहले हम लोग राधिका का जो भी स्कोर है, राइट, वो यहाँ पर हम लोग फाइंड करेंगे, राइट। तो plus five marks correct answer के लिए और minus two mark incorrect answer के लिए। तो Radhika answered all the question and scored thirty marks though she got ten correct answer. तो राधिका के जो करेक्ट uh, आंसर जो उसने दिए है वो है टेन, राइट। अब marks given for one correct answer is equal to five and marks given for one incorrect answer is equal to minus two. तो राधिका का अगर स्कोर देखने जाए तो Radhika gave ten correct answer, right. तो फॉर टेन करेक्ट आंसर तो उसकी अगर बात करें तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि जो टेन है नंबर है इनटू फाइव कर देंगे, राइट। फाइव से वो मल्टीप्लाई कर देंगे तो टेन इंटू फाइव यहाँ पर फिफ्टी आ जाएगा, राइट। बट राधिका का जो स्कोर है वो है थर्टी, राइट। तो score is equal to only thirty. तो अब उसने इनकरेक्ट आंसर्स कितने दिए वो यहाँ पर लिखेंगे। तो अब इनकरेक्ट आंसर्स के लिए हम लोग सब्ट्रैक्शन करेंगे, राइट। तो फॉर इनकरेक्ट आंसर तो that is equal to thirty minus fifty कर देंगे, राइट, क्योंकि उसका स्कोर थर्टी ही है बट उसने राइट आंसर जो लिखे उसका मार्क्स है फिफ्टी, तो thirty minus fifty minus twenty मिलेगा, राइट। तो माइनस ट्वेंटी, अब इनकरेक्ट आंसर मतलब marks given for one incorrect answer is minus two, right. तो हम लोग यहाँ पर division करेंगे। Division करने से यहाँ पर क्या मिलेगा, number of incorrect answers, right. Numbers of incorrect answer is equal to यहाँ पर करेंगे minus twenty upon minus two, right. Minus twenty upon minus two is equal to यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव और यहाँ पर आ जाएगा टेन, राइट। तो नंबर ऑफ इनकरेक्ट आंसर्स टेन हुए, दस गलत आंसर्स लिखे राधिका ने, राइट, ओके। फिर उसके बाद क्वेश्चन में जय की बात हो रही, Jay answered all the question and scored minus twelve marks though he got four correct answers. How many incorrect answers had they attempted, right. Jay की भी यहाँ पर बात होगी तो यहाँ पर सेम है, marks given for one correct answer is five and marks given for one incorrect answer is minus two, right. तो यहाँ पर जय का करेक्ट आंसर, राइट। तो पहले जय ने इनकरेक्ट आंसर्स के लिए बात करेंगे क्योंकि जय का जो स्कोर है वो ही माइनस ट्वेल्व है, राइट। तो यहाँ पर लिखेंगे स्कोर माइनस ट्वेल्व, ओके। अब यहाँ पर जय ने जो करेक्ट आंसर दिए हैं उसके नंबर है फोर, तो करेक्ट आंसर फोर इंटू फाइव कर देंगे। फोर इंटू फाइव यहाँ पर क्या मिलेगा, ट्वेंटी मिलेगा, राइट। अब इनकरेक्ट आंसर के लिए माइनस टू मिलने वाला है, राइट। तो फॉर इनकरेक्ट आंसर यहाँ पर जो सब्ट्रैक्शन करेंगे इनकरेक्ट के लिए, सब्ट्रैक्शन क्या होगा, माइनस ट्वेल्व और फिर minus twenty, minus twelve minus twenty, right. तो minus twelve minus twenty is equal to minus thirty two मिलेगा। तो ये इनकरेक्ट आंसर के लिए यहाँ पर उतना मार्क्स मिला, राइट। अब यहाँ पर नंबर ऑफ इनकरेक्ट आंसर यहाँ पर फाइंड करना है, तो नंबर ऑफ इनकरेक्ट के लिए minus thirty two, right, minus यहाँ पर थर्टी टू अपॉन माइनस टू कर देंगे, राइट, क्योंकि एक इनकरेक्ट आंसर के लिए माइनस टू कट होने वाला है। तो minus thirty two upon minus two, उससे हमारा आंसर प्लस हो जाएगा और वो होगा सिक्सटीन। तो जय ने सिक्सटीन गलत आंसर दिए हैं, राइट। उसके बाद अगले एग्जांपल में shopkeeper earns a profit of one rupees by selling one pen and incurs a loss of forty paise per pencil while selling pencils of her hold stock. In a particular month she incurs a loss of rupees five. In this period she sold forty-five pens. How many pencils did she sell in this period, right? तो शॉपकीपर पेन सेलिंग करने से एक रुपया, राइट, प्रॉफिट करता है और पेंसिल को सेल करने से फोर्टी पैसे लॉस करता है, राइट। तो जब वो पेंसिल को सेल करता है तब लॉस करता है। अब वो मंथ में उसने पाँच रुपये लॉस किए पूरे मंथ में। अब, अब पूरे मंथ में उसने फोर्टी फाइव पेन्स सोल्ड किए, राइट, सेलिंग की फोर्टी फाइव पेन्स की। अब यहाँ पर उसने कितने पेंसिल सेल किए वो यहाँ पर हमें फाइंड करना है, राइट। तो पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में पहले डेटा लिखेंगे, profit that is earned by selling right, profit earn by selling one pen that is equal to, that is equal to rupees 1, right, 1 रुपया प्रॉफिट हो रहा है, right. Profit earned by the selling pens, but यहाँ पर मैं पहले लिखूंगा कि पेंसिल से लॉस कितना हो रहा है, loss by selling pencil, right. तो यहाँ पर लॉस हमें कितना होने वाला है, तो वो है 40 पैसे, बट यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा माइनस फोर्टी और फिर लिखेंगे पैसे, क्योंकि यहाँ पर वो लॉस है इसीलिए हमें नेगेटिव लिखना होगा, राइट। ओके, अब पहले तो प्रॉफिट कितना अर्न किया वो फाइंड आउट करेंगे। तो profit earn by 45 pence, 45 pence को बेचने से कितना प्रॉफिट मिला वो यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे। तो 45, राइट, तो यहाँ पर 45 रुपीज़ प्रॉफिट होगा क्योंकि एक रुपया है, एक रुपया प्रॉफिट हो रहा है, तो 45 पेंस बेचने से 45 रुपीज़ अर्न होंगे, प्रॉफिट होगा, राइट। अब टोटल लॉस, तो टोटल लॉस गिवन, राइट, कितना है टोटल लॉस, तो वो है रुपीज़ फाइव, फाइव टोटल लॉस है, right, which we denote by negative five. Actually हमें वो यहाँ पर रुपीज़ नेगेटिव फाइव लिखना होगा, राइट, या फिर नेगेटिव रुपीज़ फाइव, राइट, इस तरीके से लिखना होगा क्योंकि वो लॉस हुआ है, राइट। अब यहाँ पर हमें सबका समेशन करना होगा, right, profit that is earned plus loss incurred, right. अगर सम करेंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या होगा, तो यहाँ पर टोटल लॉस होगा, राइट। तो टोटल लॉस यहाँ पर हमें मिलने वाला है, तो इज इक्वल टू यहाँ पर स्टार्ट करेंगे rupees bracket minus five then minus forty five bracket completes, right, is equal to rupees यहाँ पर कितना मिलेगा, नेगेटिव फिफ्टी मिलेगा, राइट, नेगेटिव फिफ्टी ब्रैकेट कंप्लीट। तो टोटल हमें यहाँ पर मिलेगा नेगेटिव फाइव थाउजेंड पैसे, राइट। ये टोटल लॉस हुआ 5000 पैसे। ओके, तो अब देखेंगे loss incurred by selling one pencil is equal to minus forty पैसे, राइट। तो नंबर ऑफ पेंसिल, कितनी नंबर ऑफ पेंसिल है, नंबर ऑफ पेंसिल है इज इक्वल टू यहाँ पर है माइनस फाइव थाउजेंड, राइट। तो माइनस फाइव थाउजेंड अपॉन यहाँ पर माइनस फोर्टी, तो minus five thousand upon minus forty करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर वन ट्वेंटी फाइव पेंसिल सेल करने से इतना हमें लॉस हुआ है, राइट। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर था कि यहाँ पर उसने टोटल 125 पेंसिल सेल की है, राइट। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में in the next month she earns neither profit nor loss, if she sold 70 pens how many pencil did she sell, right. तो next month no profit no loss, मतलब कि profit earned, right, plus loss incurred is equal to zero. Profit plus loss is equal to zero, कोई प्रॉफिट नहीं हुआ, कोई भी लॉस नहीं हुआ, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो भी प्रॉफिट है, right, profit earned that is equal to negative of loss incurred, right. Profit earned is equal to negative of loss incurred. Now profit earned by selling 17 pence, profit by 70 pence कितना होगा, तो पेंस को तो बेचने से हमें उतने ही रुपीस का प्रॉफिट होता है, तो रुपीस सेवनटीन का प्रॉफिट होगा, रुपीस सेवेंटी का, राइट। अब लॉस इंकर्ड वो हमें फाइंड करना है बाय पेंसिल्स, क्योंकि पेंसिल से ही लॉस होता है पैसों में, राइट। तो यहाँ पर सेवेंटी रुपीज़ का इंडिकेशन है, मतलब कि यहाँ पर रुपीज़ माइनस सेवेंटी लिखेंगे, राइट, माइनस सेवेंटी रुपीज़, या फिर हम लोग लिख सकते हैं is equal to minus seven thousand पैसे, राइट, सेवन थाउजेंड पैसे। रुपीज़ को हम यहाँ पर पैसे में कन्वर्ट किया। अब total pencils sold is equal to यहाँ पर क्या आएगा माइनस सेवन थाउजेंड अपॉन यहाँ पर आएगा माइनस फोर्टी। तो minus seven thousand upon minus forty करेंगे तो वन सेवेंटी फाइव पेंसिल्स मिलेंगे, राइट। तो वन सेवेंटी फाइव पेंसिल्स। तो नेक्स्ट मंथ जो अर्न्स हुए, मतलब कि कोई कुछ भी अर्न ही नहीं हुआ क्योंकि प्रॉफिट भी नहीं था, लॉस भी नहीं था, राइट। तो उसने फिर भी नेक्स्ट मंथ सेवेंटी पेन्स सोल्ड किए, सेवेंटी पेन्स की सेलिंग की। तो पेंसिल्स उसने किसने सेल किए, तो वन सेवेंटी फाइव पेंसिल सेल की, तब जाके नो प्रॉफिट नो लॉस का रेशियो बराबर हुआ, राइट। कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ, कोई भी लॉस नहीं हुआ। तो सेवेंटी पेन्स के सामने उसने वन सेवेंटी फाइव पेंसिल्स सेलिंग की नेक्स्ट मंथ।